नमस्कार दोस्तों, Art Visual Art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे मुगल काल की चित्रकला के अंतर्गत शाहजहां कालीन चित्रकला एवं वास्तुकला। तो आइए देख लेते हैं शाहजहां के समय में चित्रकला और वास्तुकला को विस्तार से। शाहजहां, जिनका समय 1628 ईस्वी से लेकर सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी माना जाता है। शाहजहां सम्राट जहांगीर का पुत्र था। सन सोलह सौ सताईस ईस्वी में जब जहांगीर की मृत्यु हुई तो शाहजहां उस समय दक्षिण में था। जहांगीर से पूर्व नूरजहां का विवाह ईरानी सरदार शेख अफगिन से भी हुआ था और उनसे उत्पन्न लड़की का विवाह नूरजहां के, नूरजहां ने जहांगीर के छोटे पुत्र शहयार यानी कि खुर्रम का जो भाई था से कर दिया था। इधर नूरजहां का भाई आसम खां अपने दामाद खुर्रम को गद्दी पर बैठाना चाहता था, परंतु आसफ खान ने गद्दी के अन्य सभी दावेदारों को कैद कर लिया था और शाहजहां ने उन सब का वध कर दिया था और इस तरह से सन 1628 ईस्वी में वह गद्दी पर बैठ गया और उसने मुगल सल्तनत का स्वामी नियुक्त कर दिया खुद को और उसने लगभग 30 वर्षों तक शासन किया, ऐसा माना जाता है। शाहजहां के अंतिम दिन बहुत ही कष्ट में बीते, क्योंकि सन सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में जब वह बीमार पड़ा था तो उसके पुत्रों में आपसी संघर्ष हो गया था सत्ता को पाने के लिए। शाह शहजादा औरंगजेब ने सभी भाइयों का वध करके सिंहासन रूढ़ हो गया तथा अपने पिता, यहाँ तक कि उसने अपने पिता शाहजहां को भी उसने कैदी बना लिया था और इसी कैद में होने के कारण ही सन सोलह सौ छियासठ ईस्वी में आगरा के किले में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये था शाहजहां के बारे में थोड़ा सा परिचय। और आइए अब हम देख लेते हैं शाहजहां का कला प्रेम। शाहजहां के सत्ता संभालने के बाद शाहजहां का कला के प्रति प्रेम वो वैसा कला में उत्साह हमें नहीं देखने को मिला जैसे उसके पूर्वजों के समय में हमें देखने को मिला। यानी कि जो पहले से चली आ रही जो भी मुगलकालीन कला थी उस तरह का हमें प्रेम और रुचि जो है वो शाहजहां के समय में हमें देखने को नहीं मिली। यानी मुगल चित्रकला शाहजहां की रुचि व मनोवृत्तियों में बंद कर ही चली आ रही थी। शाहजहां की इस उदासी उदासीनता का अभ्यास पाकर दरबारी चित्रकारों की कलमों में भी अब कृत्रिमता के भाव उगने लगे थे। चित्रकला के प्रति उनकी रुचि के विषय में विभिन्न कलाविदों ने अपने अपने विचार दिए हैं। तो इस तरह से सबसे पहले जो है वाचस्पति गैरोला के अनुसार कि चित्रकला का उद्देश्य अब मुगल सल्तनत के वैभव का प्रदर्शन करना ही मात्र रह गया था। उसने अब भीतरी साधनों के भाव प्रदर्शित ना होकर भारी यानी कि बारीकी रंगों की तड़क भड़क, हस्त मुद्राओं का आकर्षण, अंग प्रत्यंगों का उभार और हुकूमत का दबदबा आदि की अधिकता ही थी। वस्तुतः अकबर से लेकर जहांगीर तक की मुगल चित्रकला की जो विशेषताएं और शासकों की जो स्वाभाविकता रुचि दिखाई देती थी वह अब फिर दिखाई नहीं देने लगी। उसी तरह से डॉक्टर राय कृष्ण दास जी भी कहते हैं कि शाहजहां के दरबार में चित्रकारों की संख्या तो बढ़ गई थी, लेकिन चित्रों का तकनीकी पक्ष अर्थात रंग प्रयोग, लिखाई तथा रेखा सौंदर्य में भी अभिवृद्धि हुई थी, किंतु संख्यात्मक दृष्टि से उनके निर्माण में कमी आ गई थी। यूं तो शाहजहां परिष्कृत रुचि का शासक था और छोटी अवस्था में ही वह बहुत दिनों तक नियमित रूप से शाही पुस्तकालयों में बैठकर कला के संबंध में अध्ययन करता भी रहा था, लेकिन उसके आश्रित चित्रकारों ने संगीत, नाटक एवं दैनिक व्यवहार के सामान्य जीवन से संबंधित विषयों पर भी प्रकाश डाला था। यदि शाहजहां की रुचि चित्रों के प्रति कम होती तो उनका पुत्र दारा शिकोह जो कि चित्रों का इतना प्रेमी था तो ऐसा शायद ना होता। तो इसी के आधार पर युवा शाहजहां नामक विख्यात कृति जो कि अबुल हसन चित्रकार द्वारा बनाई गई थी, ये हमें मिलती है और जो इसका परिणाम है कि कहीं ना कहीं जो है शाहजहां भी का भी कला प्रेम था, लेकिन उतना नहीं था जितना कि उसके पूर्वजों का उसके प्रति प्रेम रहा है। तो आइए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं शाहजहां की का वास्तुकला प्रेम, यानी कि वास्तुकला के प्रति जो है शाहजहां का क्या रुझान रहा है। शाहजहां के लिए यह बात सत्य है कि उन्हें चित्रकला के बजाय वास्तुकला में अधिक रुचि हो गई थी। शाहजहां के शासनकाल में भवन निर्माण का कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण रहा, जिसकी प्रेरणा उनकी पत्नी मुमताज से मानी जाती है और जिसके लिए उन्होंने मुमताज यानी कि ताज मुमताज के लिए ताजमहल जैसे भवन का निर्माण भी करवाया था। शाहजहां के द्वारा निर्मित कलापूर्ण भवनों में मोती मस्जिद, जामा मस्जिद, लाल किला और उसका दीवाने ए खास एवं दीवाने ए आम उल्लेखनीय है, जो कि शाहजहां की वास्तुकला को बताता है। अब आगे हम बात करते हैं शाहजहां के समय में निर्मित पांडुलिपि चित्रण, यानी कि शाहजहां का पांडुलिपि चित्रण। तो शाहजहां ने जहाँ पे जो है कला के साथ साथ वास्तुकला के प्रति अपना प्रेम दिखाया है, उसी के साथ साथ जो है पांडुलिपि चित्रण में भी उनकी काफ़ी रुचि हमें देखने को मिली है। तो उन्होंने बहुत सारी ऐसी पुस्तकें या पांडुलिपियों का चित्रण किया है, जिसका बखान हम आगे इसमें विस्तार से करेंगे। तो शाहजहां शाहजहां कला में पांडुलिपि चित्रण की परंपरा सर्वथा अवरुद्ध नहीं हुई, अवश्य ही उसका स्थान गौण हो गया था। शाहजहां के समय बहुत अधिक पांडुलिपि का निर्माण हुआ, जिसका वर्णन आगे इस प्रकार से है। तो इन पांडुलिपि ग्रंथों में सबसे पहले आता है आपका सादी का बोस्ता, और जो कि वर्तमान में ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में संग्रहित किया गया है। उसके बाद है सोज ओ गुदाज, और इसका निर्माण 1630 ईस्वी में किया गया और जो ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में भी इसको भी वहीं पे रखा गया है। उसके बाद है गुलिस्ता, और 1646 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया और बॉडलिन लाइब्रेरी ऑक्सफोर्ड में इसको रखा गया है। उसके बाद है कुलियात, और इसका निर्माण भी सोलह सौ छियालीस ईस्वी में ही किया गया और जिसको चेस्टर बेटी लाइब्रेरी डबलिन में रखा गया है। और उसके बाद आता है जफर खां का मसनवी, और इसका निर्माण सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में किया गया। उसके बाद सबसे लास्ट में है पादशाहनामा, और इसका निर्माण ऐसा माना जाता है कि इसका निर्माण सोलह सौ छप्पन या सत्तावन के मध्य में किया गया और जो रॉयल लाइब्रेरी विंडसर में इसको रखा गया है। जो ये पादशाहनामा है ये शाहजहां कालीन सर्वोत्तम कृतियों में से एक है, जिसके निर्माण एवं चित्रण के लिए अनेक कलाकारों ने अपना योगदान दिया और इसमें कम से कम जो है सौ चित्र चित्रित किए गए, परंतु दुर्भाग्यवश यह प्रति तितर बितर हो गई, यानी कि इसके जो पृष्ठ है वो अनेक संग्रहालयों में पहुंच गए। इसका एक विशेष भाग ब्रिटेन के विंबलडन महल में संग्रहित किया गया है। इन पांडुलिपियों के चित्रण के लिए कलाकार बालचंद, प्याग, मिरार आदि जो थे, ये ये तीनों जो है ये आत्म चित्रण कलाकार थे। और इसके अलावा आबिद अकारिजा, गोवर्धन, बिचितर, होनहार, बालचंद, समरकंदी और अनूप चित्र, मोहम्मद कादी आदि ऐसे कलाकार थे जिन्होंने जिन्होंने इन पांडुलिपि ग्रंथों में चित्रण का कार्य किया। और इस तरह से देशों विदेशों में विभिन्न संग्रहालयों में हम इनके पांडुलिपियों को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो शाहजहां कालीन चित्रकला एवं उस समय की वास्तुकला और जो भी पांडुलिपि चित्रण उस समय किया गया था उसके बारे में आज हमने विस्तार से जाना। I hope आप सभी को ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो आइए अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के, के साथ।